दोस्तों वल्कम बैक तो अनदर टेक वीडियो आज बात करते हैं साउमी ने अपने साउमी 5A स्मार्ट टीवी स्रीज लॉंच किया है जो कि साउमी की 4A का नेक्स्ट वर्जन है और आपको पता है साउमी के 5 टीवी स्रीज पहले से अबलेबल है और इन टीवी में आपको ती चिंगिल नमस्ते जी तो दोस्तों सबसे पहले इन टीवी की बात करते हैं 5A स्रीज तो इसमें तीन वेरियंट है 32 इंच जो की SD रेडी होगा 40 इंच और 43 इंच फुल SD होगा और दोस्तों यहां पर अगर बात करें डिजाइन के तो डिजाइन यहां पे ओल्मोस्ट बेजल लैसर बेजल इसमें आपको नहीं देखने को मिलेंगे तो डिजाइन के मामले में का हैंटे काफी वेथर है दोस्तो अगर यहाँ पर पिक्चर की बात करें तो यहाँ पर आपको नहीं इसमें SDR मिलेगा ना SDR 10 देखने को मिलेगा जो कि अगर बात करें 32 या 40 या 43 इंच वाली जो other brand है उनके टीवी में आपको यह देखने को मलता है इसमें वो देखने को नहीं मिलेगा vivid picture engine यहाँ पर मिलेगा जो की color correct करेगा perfect तरीके से करेगा दोस्तो यहाँ पर अगर audio की बात करें तो यहाँ पर जो sound है 32 इंच में आपको 20 watts मिलेगा जबकि 40 और 43 इंच में आपको 24 watts मिलेगा जो पुराने वाले TV हैं उनसे 4 watts extra आपको देखने को मिलेगा तो यहाँ पर 32 इंच में बहुत सारी चीज़े missing है अगर दोस्तो operating system की बात करें Android 11 आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा सारे ही TV में Android 11 आपको देखने को मिल जाएगा अगर दोस्तो processing power की बात करें तो 1 GB RAM और 8 GB internal memory मिलेगा आपको 32 इंच वाले TV में जब की आपको 40 और 43 इंच वाले TV में 1.5 GB की RAM मिलेगी जो की बढ़ा दी गई है जो की एक बहतर option है और यहाँ पर 8 GB internal memory मिलेगी दोस्तो यहाँ पर भी आपको patch wall 4.0 मिलेगा IMDB connectivity के साथ जिसमें की बहुत सारे feature हैं आपको 300 live channels free में देखने को मिलेंगे other other apps है आप universal search उसमें कर सकते content एक ही जगविक पर देख सकते बहुत सारे feature इसमें आपको देखने को मिलेंगे connectivity की बात करें तो यहाँ पर dual wind wifi दोनों में मिल जाएगी Bluetooth 3.5 audio jack Ethernet port बगेरा आपको सब इसमें मिल जाएगा auto low latency mode भी आपको मिल जाएगा तो दोस्तो connectivity के लिया से देखे सारी ही चीज़े आपको यहाँ पर मिलेगी dual wind wifi 32 inch वाले smart tv में मिलना काफी अच्छी बात है दोस्तों यहाँ पर pricing की बात करें तो 32 inch वाला है 15,499 रुपे का अगर उसको आभी purchase करेंगे तो SDFC के साथ आपको 2000 रुपी का cashback मिल जाएगा अगर दूसरे टीवी से बात करें तो यहाँ पर और भी option है जिसमें बहतर feature है और इतने ही same price में आपको मिल जाएगा तो मेरे हिसाब से यह वाला टीवी आप ना purchase करें क्योंकि SDR यहाँ पे missing है दोस्तों 40 inch वाले pricing है 22,999 रुपे यहाँ भी 2000 रुपीज का आपको discount मिल जाएगा अगर आप purchase करते है 43 inch full SD जो smart टीवी है वहाँ पे आपको 25,999 रुपेगा मिलेगा उसमें भी आपको SGFC की से cashback मिल सकता है तो यहाँ पे इन टीवी का ही link आपको description में मिल जाएगा तो आप वहाँ से purchase कर सकते हैं अब आप मुझसे पूछते हैं कि यह smart टीवी purchase करने चाहिए या नहीं तो मेरी राए में इसमें वो feature नहीं है जो आजकल के smart टीवी में आपको मिल रहा है तो मेरे हसाब से यह टीवी आपको नहीं purchase करने चाहिए इसके other option दे सकते हैं जिसमें कि आपको SDR जैसी facility मिल जाए जिससे कि आप Amazon Prime या Netflix जैसे जो options हैं जो apps हैं वहाँ से आप SDR content अराम से देख सकते हैं तो वो option अगर आपको मिल जाएंगे तो बहतर है और भी option यहाँ पे हैं जैसे कि आपको audio और बहतर मिल सकती है जादा मिल सकती other में तो अगर वो purchase करने है मैं कुछ product के link आपको description में देदूँगा उसके alternative में वो आप check कर सकते हैं तो दोस्तो मुझे comment में लिखके बताईए यह TV आपको कैसे लगे इन में जो features मिले हैं वो काम के है या नहीं तो दोस्तो आई होप आज की वीडियो आपको पसंद आई और पसंद आई तो like करना, share करना, comment करके बताने वीडियो कैसी लगी thank you so much, बन्दवाता